नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। हमारी Swati AP kitchen में आपका स्वागत है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, आज हमने बनाया है soya Manchurian. तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है और ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। इसलिए आप घर पे ही बनाइए हर चीज़ और खाइए। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिए। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं सोया, तो इसको हम एक बाउल में डाल देते हैं और इसके ऊपर से हम डाल देते हैं इसके अंदर गर्म पानी। अगर आपके पास टाइम हो तो आप गर्म पानी में भिगो को इसको 10 मिनट के लिए रख सकते हो। अगर आपको जल्दी से बना के खाना हो तो इसको आप उबाल भी सकते हो। और यहाँ पे हम ले रहे हैं नमक, तो नमक डाल देते हैं इसके अंदर और इसको 10 मिनट छोड़ देते हैं फूलने के लिए। तो देखिए 10 मिनट हमने रख लिया है। तो देखिए ये फूल गई है। अब हम इसका क्या पानी निचोड़ लेते हैं, अच्छे से इसका पानी निकाल लेंगे हाथों से। और ये फूल के बिल्कुल तैयार हो गई है अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए हम पानी निचोड़ लेते हैं हाथों से। इसको ज़्यादा भी हमें भींचना नहीं है वरना इसका कचरा हो जाएगा, इसलिए हल्के हाथों से ही इसका पानी दबा के ऐसे निकालना है हमें। तो इसी तरीके से मैं सारी सोया का पानी निकाल लेती हूँ। देखिए है यहाँ पे मैंने सारे सोया में से पानी निकाल लिया है और यहाँ पे मैं ले रही हूँ दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर ना हो तो आप इसकी जगह मैदा के भी इस्तेमाल कर सकते हो। दोनों ही चीज़ों से ये अच्छा बनता है। और यहाँ पे हम ले रहे हैं काली मिर्च, थोड़ा सा हम लेंगे लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको ज़्यादा तीखा ना पसंद हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। और यहाँ पे हम डाल देते हैं नमक। तो नमक हमने पानी में भी डाला था इसलिए नमक हम कम ही डालेंगे। और यहाँ पे हम ले रहे हैं अमचूर पाउडर। तो हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे हम हाथों से इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि सारे सोया पे मसाला अच्छे से चिपक जाए। तो देखिए हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है, पूरा मसाला सोया पे चिपक गया है अच्छे से। और यहाँ पे हम ले रहे हैं गरम तेल। तो यहाँ पे हम एक एक डाल के इनको सारियों को सेक लेते हैं। अच्छे से इसको क्रिस्पी कर लेंगे हम सेक के। तो यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे एक एक, अगर एक साथ डालोगे तो ये चिपक जाएगी, इसलिए हम यहाँ पे एक से एक एक करके ही डालते हैं। इनको अच्छे से हम सेक लेंगे।
तो देखिए हमारी सोयाबीन अच्छे से सिक गई है। देखिए इसको ज़्यादा भी नहीं सेकना हमें, इनको जलाना नहीं है, बस इसी तरीके का इसका थोड़ा सा गोल्डन कलर हो जाए वहीं तक आपको सेकना है। तो यहाँ पे हम इसको निकाल लेते हैं और जो बाकी बची हुई है उनको भी हम फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए हमने सारी सोया इसमें डाल दी है और ये देखिए हमने सारे सोया को सेक के रख लिया है। और यहाँ पे हम ले रहे हैं एक छोटा चम्मच तेल और यहाँ पे हमने कुछ सब्जियाँ ली है, टमाटर लिया है, हमने प्याज लिया है, हरी मिर्च और थोड़ा सा हमने बारीक कट के प्याज ले लिया। अगर आपके पास शिमला मिर्च हो तो वो भी डाल सकते हो, लाल पीली मिर्च कोई भी आप इसमें डाल सकते हो, तो हमारे पास नहीं है इसलिए हम नहीं डाल रहे हैं। तो यहाँ पे हम तड़का लगा लेते हैं। प्याज डाल दिया है, जो हमने बारीक हरी मिर्च काट रखी है वो डाल दी है। यहाँ पे देखिए हल्का सा ये पक गए हैं। तो यहाँ पे जो हमने प्याज काट रखे हैं बड़े बड़े वो डाल देते हैं इसके अंदर। इसको भी हम एक मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए एक मिनट हो गया है, तो प्याज थोड़ा पक गया है। और यहाँ पे हमने जो टमाटर काट के रखे हैं बड़े करके बड़े बड़े आकार में, वो टमाटर भी हम इसमें डाल देते हैं और इनको भी हम एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे टमाटर गलने तक। तो देखिए टमाटर भी गल गए हैं अच्छे से और ये अब सब्जियां भी हमारी पक के तैयार है। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं आधा चम्मच सोया सॉस, तो सोया सॉस डाल देते हैं। और यहाँ पे हम ले रहे हैं एक चम्मच विनेगर। अगर विनेगर ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। और एक चम्मच हम ले रहे हैं चिली सॉस और एक चम्मच ले रहे हैं हम टमाटो केचप। तो इन सभी चीज़ों को डाल के हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पे हम डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा अजीनोमोटो। अगर अजीनोमोटो आपको पसंद ना हो तो इसको स्किप भी कर सकते हो। तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पे हम ले रहे हैं थोड़ा सा फूड कलर। अगर आपको पसंद ना हो तो इसको भी स्किप कर सकते हो, लेकिन हम इसलिए डाल रहे हैं कलर कि ताकि हमारा soya Manchurian अच्छा लगे थोड़ा सा दिखने में। ये होटल वाले क्या करते हैं, इसके अंदर कलर डालते हैं तभी उनका अच्छा कलर आता है। तो यहाँ पे हम इसमें कलर डाल रहे हैं। और जो हमने सोयाबीन सेक के रखी है वो डाल देते हैं इसके अंदर और इनको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। ये खाने में बहुत अच्छी लगती है दोस्तों और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है ये सब चीज़ें। तो इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें थोड़ा सा हमें केचप कम लगा तो हमने एक चम्मच केचप और ऐड किया है। तो ये देखिए हमारी soya बन के तैयार है। तो इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं दोस्तों। और आपको हमारे वीडियो कैसा लगा कमेंट में हमें ज़रूर बताना दोस्तों। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। तो यहाँ पे हम सारी सोया को प्लेट में निकाल लेते हैं और इस पर थोड़ा सा हम हरा धनिया डाल देते हैं ऊपर से, ताकि ये दिखने में थोड़ा अच्छा लगे। और ये हमारी सोया बन के तैयार है।